आज हम बात करने वाले हैं कि आप अपने फ़ोन में Voice Typing कैसे कर सकते हैं तो आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो फ़ोन में वॉइस टाइपिंग करने के लिए सबसे पहले आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड को यहाँ पर ओपन करिए। तो यहाँ पर व्हाट्सएप में या फिर मैसेजेस में जाकर अपने फ़ोन का कीबोर्ड आप यहाँ पर ओपन कर सकते हैं। तो जैसे कि व्हाट्सएप पर एक चैट ओपन करके आप ऑन कर सकते हैं तो हम कर लेते हैं। अब यहाँ पर जब अपने फ़ोन का कीबोर्ड आप ओपन करेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन आप देख सकते हैं सेटिंग्स का। सेटिंग्स ऑप्शन आपको मिलेगा, यहाँ पर सेटिंग्स पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद ऐसा पेज ओपन हो जाएगा और एक ऑप्शन आप देख सकते हैं यहाँ पर वॉइस टाइपिंग, इस पर आप क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद ऊपर एक ऑप्शन आपको मिलेगा यूज वॉइस टाइपिंग, यहाँ से इसे चालू करिए और चालू करने के बाद आप बैक आ सकते हैं। अब उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वाला आइकन ऐड हो जाएगा आपके कीबोर्ड पर, इस पर क्लिक करेंगे। Voice Typing Kaise Kare, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो आप बोलेंगे यहाँ पर टाइप हो जाएगा, यानी कि आप इस तरह से वॉइस टाइपिंग कर सकते हैं। अगर आपको हिंदी में करनी है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सेटिंग्स पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर लैंग्वेज के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और ऐड कीबोर्ड पर क्लिक करके आपको यहाँ पर अपनी जो लैंग्वेज ऐड करनी है यहाँ पर कर सकते हैं। तो जैसे कि तो जैसे कि हिंदी ऐड कर लेते हैं सर्च करके, और आप देख सकते हैं उसके बाद हिंदी पर हम क्लिक करते हैं। अब क्लिक करने के बाद नीचे डन पर क्लिक करेंगे और आपकी हिंदी लैंग्वेज ऐड हो जाएगी। अब यहाँ पर वापस से चलते हैं कीबोर्ड पर और नीचे स्पेस का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके रखेंगे और हिंदी सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर जो लैंग्वेज आपने सेलेक्ट की होगी वो कर सकते हैं। Voice Typing Kaise Kare, तो यहां पर आप देख सकते हैं अब जो आप बोलेंगे यहां पर हिंदी में टाइप होने लग जाएगा। यहां से आप स्पेस पर क्लिक करके रखेंगे तो लैंग्वेज में स्विच कर सकते हैं। तो इस तरह से आप अपने फोन में वॉइस टाइपिंग कर सकते हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।